Sadhana aur samadhan channel देख रहे सभी भक्तजनों को जय माता की। तो भक्तजनों, नवरात्रों के इन पावन दिनों में जो आज मैं आपको यह उपाय बताने जा रहा हूँ, माता मसानी मेलडी जी का। और यह जो माता मसानी मेलडी जी का उपाय है, जो भी आपके घर परिवार के ऊपर या आपके शरीर के ऊपर कोई बुरा बंधन है, आपके शत्रु ने आपके ऊपर कोई बुरा बंधन लगा दिया है, आपके घर परिवार को बांध दिया है, आपके शरीर को बांध दिया है, आपके कारोबार को बांध दिया है, तब आप इस विधि का आप ये उपाय कर सकते हैं। तो नवरात्रि के पावन दिनों में माता मसानी मेलडी जी की यह जो शक्ति है, यह जो दिव्य शक्ति है, सात्विक विधि के द्वारा आपकी पूर्ण रूप से रक्षा करेगी। चारों दिशाओं में आपकी गाड़ी की, आपके वाहन की, जो भी आपका कारोबार है, आपके शरीर की पूर्ण रूप से माता मसानी मेलडी की यह जो शक्ति है आपकी पूर्ण रूप से रक्षा करेगी। क्योंकि माता मसानी मेलडी के आगे भी मैं आपको बहुत से उपाय बता चुका हूँ तामसिक विधि के द्वारा, लेकिन यह जो विधि है पूर्ण रूप से सात्विक विधि। ऐसा ही नहीं जो मैं आपको जो नवरात्रों के दिनों में जो मैं आपको जो उपाय बताने जा रहा हूँ कि केवल ये नवरात्रि के दिनों में ही काम करेंगे, बिना नवरात्रों के भी आप ये जो विधि है आप इसका प्रयोग कर सकते हैं, तब भी आपकी समस्या का निवारण होगा। और यह जो विधि है बिल्कुल सरल विधि है माता मसानी मेलडी की। ऐसा ही नहीं कि आपके शत्रु ने आपके घर परिवार के ऊपर जो बंधन लगाया है या आपके शरीर के ऊपर कोई बंधन लगाया है उसी का निवारण करेगी। इसके अलावा जो भी कोई आपके घर परिवार के ऊपर, आपके शरीर के ऊपर कोई नज़र टोटका है, कोई बददुआ है, कोई बुरी बाधा है, तो उसका भी निवारण करेगी माता मसानी मेलडी जी की यह जो दिव्य शक्ति है। तो इसके लिए आपने केवल रात के समय में, काली रात में आपने जब पूर्ण रूप से अंधेर पक्ष हो जाए, आपने केवल एक फल को ही जलाना है आपने अपने घर के आंगन में। लेकिन यह जो आपने फल जलाना है, आपने घर की छत के नीचे इसको आपने नहीं जलाना। ये जो आपने फल जलाना है माता मसानी मेलडी जी का बुरे बंधन को तोड़ने के लिए, आपके शत्रु की शक्ति का पूर्ण रूप से विनाश करने के लिए, जहाँ पर आपको घर का खुला आंगन दिखता हो, ऊपर से आसमान दिखता हो, तो वहाँ पर आप इसको जला सकते हैं, या घर की छत के ऊपर भी आप इसको जला सकते हैं। लेकिन यह जो फल आपने अपने घर में जलाना है, इसकी जो भभूत होगी, इसकी जो राख होगी, इसको आपने अगले दिन ही जल प्रवाहित जल में बहा देना है, या किसी पीपल के पेड़ के नीचे आपने इसको रखकर आ जाना है। इसको आपने अपने घर में नहीं रखना। जब आपके घर में बुरी बाधा का पूर्ण रूप से विनाश हो जाएगा, तो जब ये जो राख है, ये जो अग्नि है, जब ठंडी हो जाएगी, तो उसके बाद आपने इसको या तो पानी में बहा कर आना है, या फिर पीपल के पेड़ के नीचे आपने रख कर आना है। तो भक्तजनों, अब मैं आपको ये संपूर्ण विधि बताने जा रहा हूँ कि कैसे आपने इस फल को जलाना है अपने शत्रु की पूर्ण रूप से शक्ति का विनाश करने के लिए। जो भी आपके घर परिवार के ऊपर कोई बुरा बंधन है, आपके शरीर के ऊपर बंधन है, उसका विनाश करने के लिए पूर्ण रूप से। लेकिन ये विधि बताने से पहले आप सभी भक्तजनों से निवेदन है कि जो भी चैनल के ऊपर नए भक्तजन आए हैं, कृपया आप चैनल को सब्सक्राइब करें और ऑल घंटी का आप बटन दबाएं, ताकि इस चैनल के ऊपर जो भी वीडियो हम डालते हैं उसकी नोटिफिकेशन आप सबको सबसे पहले मिल पाए। और जो भी भक्तजन अपने घर की किसी समस्या के बारे में मेरे से पूछना चाहते हैं, तो जो आप ये व्हाट्सअप का नंबर देख रहे हैं, इसके ऊपर आप अपॉइंटमेंट आप बुक करवा सकते हैं। तो उसके बाद नित्य ही मैं आपके सवालों के जवाब दूंगा। जो भी आपकी कोई समस्या होगी उसका निवारण करने की मैं कोशिश करूंगा। और जो भी चैनल के ऊपर टोटके और उपाय बताए गए हैं, आप उन विधियों की पालना करने के बाद आप अपने दुखों का निवारण कर सकते हैं। तो नवरात्रि के पावन दिनों में भक्तजनों, आपने माता मसानी मेलडी जी का नाम लेकर, उनका नाम लेकर आपने एक बाजार से जायफल, जायफल आपने लेकर आना है। तो जब भी हम कोई हवन करते हैं आदि शक्ति का, तो जो हम जायफल की बलि देते हैं वही आपने जायफल अपने घर में लेकर आना है। नवरात्रि में किसी दिन भी आप इस उपाय को कर सकते हैं। अगर नवरात्रों के बाद आप इस उपाय को करेंगे तब आप शनिवार को, शनिवार वाले दिन इस विधि का आप यह उपाय करें। लेकिन नवरात्रि के दिनों में किसी दिन भी आप इस उपाय को आप कर सकते हैं। तो आपने एक तो जायफल लेकर आना है और इसके साथ आपने कुछ डंडी वाली सूखी हुई लाल मिर्च लेकर आनी है। थोड़ा सा आपने लेकर आना है सरसों का तेल। तो उसके बाद इसको आपने अपने घर में लाने के बाद यह जो जायफल है इसको आपने सरसों के तेल में आपने इसको भिगो लेना है। और भिगो लेने के बाद जो आप सूखी डंडी वाली लाल मिर्च लेकर आए हैं उसमें से आपने बीज निकाल लेने हैं। सूखी डंडी वाली लाल मिर्च के आपने बीज थोड़े से आपने निकाल लेने हैं। तो यह जो जायफल है जिसके ऊपर सरसों का तेल लगा हुआ है तो इसके ऊपर आपने वह बीज आपने लगा लेने हैं। जो डंडी वाली सूखी हुई लाल मिर्च के वह बीज होंगे वह आपने इसके ऊपर आपने लगा लेने हैं शत्रु की शक्ति का पूर्ण रूप से विनाश करने के लिए। तो उसके बाद भक्तजनों आपने ये जो जायफल है आपने जोत के पास रखना है और माता मसानी मेलडी जी से आपने बेनती करनी है, अरदास करनी है, दुआ करनी है कि जो भी हमारे घर में कोई बुरा बंधन लगा हुआ है या हमारे शत्रु ने हमारे घर परिवार के ऊपर कोई बुरा बंधन लगाया हुआ है या हमारे शरीर के ऊपर कोई बुरा बंधन है तो आप उसकी शक्ति का पूर्ण रूप से माता रानी विनाश करें, आप हमारी रक्षा करें, हम आपकी शरण में आए हैं। उसके बाद ये जो जायफल है आपने वहाँ से उठा लेना है, जोत के पास से आपने इसको उठा लेना है और उसके बाद इसको पूरे घर में से वारना है। जितने आप घर में व्यक्ति हैं उनके ऊपर से वारें, जितनी भी आपके घर की दहलीज है उसके ऊपर से आपने इसको वारना है। वारने के बाद भक्तजनों आपने थोड़े से गोबर के कंडे, गोबर के उपलों की आपने अंगियारी तैयार करनी है। और अंगियारी तैयार करने के बाद यह जो जायफल है इसको आपने उसमें रख देना है, इसको जला देना है। पूरे घर में से उतारा करने के बाद अपने सर के ऊपर से वारने के बाद सात सात बार एंटी क्लॉकवाइज एक ही बार आप इस उपाय को करें तो जो भी आपके घर में कोई बुरा बंधन होगा, कोई बुरी शक्ति होगी, आपके शत्रु ने आपके ऊपर जो भी कोई बंधन लगाया होगा तो तुरंत ही उसका निवारण होगा माता मसानी मेलडी जी की इस दिव्या शक्ति के द्वारा, इस टोटके की इस विधि के द्वारा। अगर विश्वास के साथ श्रद्धा के अनुसार आप इस विधि की पालना करेंगे जैसे जैसे ये मैंने आपको बताया है, और जो आपने इसको जलाना है, जो जो है जायफल है और जिसके ऊपर जो सरसों का तेल और मिर्ची के बीज लगे हुए हैं जायफल, जो आपने इसको जलाना है, आप लकड़ी की अंगियारी तैयार करने के बाद भी इसको जला सकते हैं, कपूर की टिकिया के ऊपर भी आप इसको जला सकते हैं। केवल आपने इसको बिल्कुल जला देना है। ये बचना नहीं चाहिए भक्तजनों, ये जो जायफल है पूर्ण रूप से ये जल जाना चाहिए, तभी आपके घर में जो नेगेटिव ऊर्जा है, जो नेगेटिव शक्ति है, उसका पूर्ण रूप से विनाश होगा इस विधि के द्वारा। तो भक्तजनों, ये जो विधि है आपने रात्रि के समय पूर्ण रूप से अंधेरे में, रात्रि सूर्यास्त के बाद रात्रि 12 बजे से पहले पहले कभी भी आप इस विधि का आप ये उपाय कर सकते हैं। तो भक्तजनों, अगर आपको ये विधि, ये वीडियो बढ़िया लगी तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। फिर मिलते हैं एक नई अपडेट के साथ। अब तक जय माता काली, जय बाबा भैरवनाथ।